नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel legal adviser AM पर। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे संविधान और संविधान के संदर्भ में आई हुई सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका पर। तो इसलिए आपसे निवेदन है कि वीडियो को लास्ट तक देखिए और कमेंट में अपनी राय जरूर दीजिए, क्योंकि ऐसे विषयों पर देश के नागरिकों की प्रतिक्रिया बहुत आवश्यक होती है। तो ऐसे विषयों पर आपकी प्रतिक्रिया कभी-कभी न्यायालय को निर्णय देने में भी सहायता करती है। तो आप अपना धर्म निभाइए नागरिक होने का, कमेंट करिए ताकि आपके माध्यम से हम आपकी बात आगे तक बढ़ाते रहें। जी हाँ दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे 1976 में इमरजेंसी के दौरान भारतीय संविधान की आत्मा को रौंदते हुए लोकसभा जब भंग थी, जब पूरी पावर जो है वो प्रधानमंत्री के पास थी, ऐसी स्थिति में बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 लाया गया था और बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा भारतीय संविधान की प्रस्तावना, जिसे कि भारतीय संविधान की आत्मा भी कहा जाता है, को में दो शब्द एक्स्ट्रा जोड़े गए थे। जोड़े तो तीन शब्द गए थे, लेकिन दो शब्दों पर विशेष डिबेट है, वो है समाजवादी और पंथ निरपेक्ष, socialist और secular. तो भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं और सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ अधिवक्ता हैं श्री subramanian_swamy जी, और राम मंदिर के मामले में supreme court, हाई कोर्ट हर जगह प्रैक्टिस करने वाले, अपनी बात रखने वाले वरिष्ठ अधिवक्ता श्री विष्णु शंकर जैन, इन दोनों लोगों ने ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर करते हुए यह कहा है कि अब भारतीय संविधान की प्रस्तावना से समाजवादी और पंथ निरपेक्ष शब्द हटा देना चाहिए, क्योंकि इनकी कोई आवश्यकता अब उसमें नहीं रह गई है या उनका कोई उपयोग नहीं रह गया है। तो इसमें पांच जजों की बेंच थी, उसमें सीजेआई भी थे, तो उन्होंने इसमें ये प्रश्न किया है कि क्या जो भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास शब्द का प्रयोग किया गया है, उस, उस टर्म को, उस तारीख को क्या उसमें से हटाया जा सकता है, क्या उसको संशोधन करके उसको निरसित किया जा सकता है? तो इसके जवाब में श्री subramanian_swamy जी ने यह स्पष्ट किया कि यही प्रश्न मेरा भी है माननीय न्यायाधीश महोदय, कि अगर ऐसा संभव नहीं है तो 1976 में ऐसा क्यों किया गया कि बिना किसी से पूछे, बिना भारतीय संसद में पास हुए उसमें दो शब्दों को ऐड कर दिया गया। और अगर ऐड, अगर आप ये कह रहे हैं कि इसका निरसन अभी संविधान सम्मत नहीं है या उसके basic structure के खिलाफ है, तो जो केशवानंद भारती का केस था वो 1974 में डिसाइड हो चुका था और basic structure की थियरी तभी भी आ चुकी थी और 1976 में बयालीसवां संविधान संशोधन आया था, तो उस हिसाब से भी यह उचित नहीं है। तो इस विषय पर विचार करना चाहिए। तो सुप्रीम कोर्ट इस विषय पर विचार कर रही है कि क्या ऐसा करना उचित रहेगा या नहीं रहेगा। कमेंट में आप भी अपनी राय दीजिए कि यह ठीक रहेगा या नहीं रहेगा। धन्यवाद।